राज्य स्तरीय राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा दो हज़ार बाईस की तैयारी करने वाले समस्त छात्रों को नमस्कार। जो भी छात्र उत्तर प्रदेश के हैं, लगभग चालीस हज़ार के फॉर्म पड़े हैं पूरे यूपी में और उसकी जो परीक्षा है वो आपकी चौबीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को होगी। उसी के अंतर्गत आज हम जो शैक्षिक पेपर आता है जिसमें इतिहास के प्रश्न पूछे जाते हैं, आज हम आपको यहाँ पर तीन वर्ष दो हज़ार अठारह, दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस के प्रश्न लेकर के आए, जिन्हें आप देख करके ही पता कर सकते हैं कि किस प्रकार के प्रश्न आते हैं और आपको किस प्रकार की तैयारी करनी है। तो यहाँ पर बारह से तेरह प्रश्न हर साल इतिहास से पूछे जाते हैं। तो आइए हम सबसे पहले दो हज़ार अठारह का जो पेपर है और उस पेपर में जो इतिहास के प्रश्न पूछे गए उनको हम शुरू करते हैं। तो आइए सबसे पहले शुरू कर लेते हैं दो हज़ार अठारह के प्रश्न। सबसे पहला प्रश्न आपके सामने, वास्को डिगामा भारत के कालीकट कब पहुंचा? यानी कालीकट जो बंदरगाह है वहां पर वास्को डिगामा जो है सबसे पहले कब पहुंचा? ये पहुंचा था आपका चौदह सौ अट्ठानवे, यानी ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। अगला है, दीव उपनिवेश था किसका? पुर्तगाल का, इंग्लैंड का, डच का या फिर फ्रेंच का? तो मैं आपको बता दूं ये था आपका पुर्तगाल का, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अगर मैं बढ़ता हूं अगले प्रश्न पे, अगला प्रश्न है सोलह सौ बारह में डैश डैश गुजरात में व्यापारिक पोस्ट स्थापित किया था, यानी किसने जो है वहां पर व्यापारिक स्टेट गुजरात में जो है स्थापित की थी? तो इसका जो बिल्कुल सही जवाब है वो है ब्रिटिश। अगला प्रश्न है सोलह सौ इकसठ में चार्ल्स द्वितीय से कंपनी ने प्राप्त किया, क्या प्राप्त किया? यानी सोलह सौ इकसठ में चार्ल्स द्वितीय से कंपनी ने प्राप्त किया मुंबई, मद्रास, कानपुर या फिर कालीकट। तो इसका सही जवाब होगा यहां पर बॉम्बे। चलिए अगला प्रश्न है, वारेन हेस्टिंग्स सत्रह सौ बहत्तर में कहां का गवर्नर नियुक्त किया गया? तो आपको मैं बता दूं ये था बंगाल का, यानी ये जो वारेन हेस्टिंग्स था ये उन्नीस सत्रह सौ तिहत्तर में बंगाल के गवर्नर जनरल नियुक्त हुए थे, जो कि जो है रेगुलेटिंग एक्ट पारित होने के बाद यानी सत्रह सौ चौहत्तर से लेकर के सत्रह सौ पचासी तक इनका कार्यकाल रहा है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। इनसे आप बहुत कुछ चीजें सीख सकते हैं कि किस प्रकार के प्रश्न। मैंने आंसर बताया था वही प्रश्न आ गया, रेगुलेटिंग एक्ट किस वर्ष लाया गया? तो रेगुलेटिंग एक्ट जो है सत्रह सौ तिहत्तर में लाया गया था, यानी यहाँ से ऑप्शन सी सही होगा। अगला प्रश्न है, हैदर अली कहाँ का शासक था? तो याद कर लेना हैदर अली मैसूर का शासक था। यानी ऐसे प्रश्न आते हैं, आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि आपकी तैयारी कैसी है और ये दिन प्रतिदिन आपकी प्रश्न जो है कठिन होते चले जाते हैं। मंगलौर की संधि किस वर्ष हुई थी? तो मंगलौर की जो संधि थी वो सत्रह सौ चौरासी में हुई थी। चलिए अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। चौवालीस, नंबर का जो प्रश्न है इसमें पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन दस अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह को प्रारंभ हुए चंपारण सत्याग्रह में गांधी जी के साथ सम्मिलित हुए। तो यहाँ पर कौन ऐसा व्यक्ति था जो चंपारण जो सत्याग्रह था जिसमें सम्मिलित, वो थे सुभाष चंद्र बोस, यानी ऑप्शन बी वाला बिल्कुल यहाँ से सही होगा। बात करता हूँ पैंतालीस जो नंबर का प्रश्न है, भारत में किस वर्ष प्रथम जनगणना संचालित की गई? तो जो भारत में पहली जो जनगणना हुई थी वो अठारह सौ बहत्तर में कराई गई थी। और आज का जो हमारा अगला दो प्रश्न बचे हैं वो है जो दो हज़ार अठारह में पूछे गए थे। सूरत विभाजन के समय उन्नीस सौ सात में सूरत अधिवेशन में कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे? तो ये थे डॉक्टर रास बिहारी घोष। यानी बहुत डीप क्वेश्चन आते हैं, जो काफ़ी प्रचलित क्वेश्चन रहते हैं वही पूछे जाते हैं। सैंतालीस है, इनमें से कौन भारत प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी जिसने उन्नीस सौ पच्चीस में कानपुर अधिवेशन में अध्यक्षता की थी? तो ये कांग्रेस की जो पहली अध्यक्षता थी ये आपको याद रखना है, सरोजिनी नायडू थी। चलिए अब मैं बढ़ता हूँ दो हज़ार उन्नीस के पेपर पे। दो हज़ार उन्नीस का जो पहला प्रश्न था वो था देहलीवाल था, यानी देहलीवाल क्या था? आभूषण, सिक्का, प्रतिबाण या फिर बहुमूल्य रत्न। तो इसका सही जवाब होगा ये था सिक्का। अगला प्रश्न है, खराज नाम का कर लगाया जाता था, यानी जो खराज था ये किस पर लगाया जाता था? तो ये खेती पर लिया जाता था। अगला प्रश्न है, सांकेतिक मुद्रा किसके द्वारा चलाई गई थी? तो जो सांकेतिक मुद्रा के लिए बहुत प्रसिद्ध है मोहम्मद बिन तुगलक, यानी ये ऑप्शन यहाँ से डी सही होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न चौथा है आपका कि पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत में बाबर द्वारा किसे पराजित किया गया था? तो बाबर ने जो है जो पंद्रह सौ छब्बीस की लड़ाई थी उसमें किसको हराया था? यह हराया था इब्राहिम लोदी को, यानी ऑप्शन सी। अगला है, अकबर का राजस्व मंत्री कौन था? सभी को पता है, ये बहुत प्रसिद्ध क्वेश्चन है, राजा टोडरमल। अगला हमारा जो प्रश्न है काफी अच्छा प्रश्न है और सभी परीक्षाओं में ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। अबुल फजल द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या है? तो जो अबुल फजल ने पुस्तक लिखी थी उसका नाम था अकबर नामा। ठीक है, याद। प्रश्न सात, कॉलम ए से कॉलम बी को मिलाइए तथा सही को चुनिए। जैसे मोइनुद्दीन चिश्ती, इनका संबंध कहाँ से? अजमेर से है, तो आप यहाँ से ये मिला सकते हैं। निजामुद्दीन औलिया का संबंध दिल्ली से मिला सकते हैं। बाबा फरीद का संबंध किससे है? पंजाब से है। गयासुद्दीन राज का संबंध गुलबर्गा से है। तो यहाँ से ऑप्शन देखिए डी मिलता हुआ आपको नजर आएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। आठ, ईस्ट इंडिया कंपनी ने महारानी एलिजाबेथ प्रथम से व्यापार के लिए किस वर्ष चार्टर प्राप्त किया? तो इसका सही जवाब होगा ये था सोलह सौ। तो यहाँ से ऑप्शन ए सही होगा। अगला है, सिराजुद्दौला किस राज्य का नवाब था? तो जो सिराजुद्दौला था ये नवाब आपका बंगाल का था। ये भी आपके कोर्स का ही, सारे प्रश्न आपके कोर्स के ही। दसवां प्रश्न भी आपको यहाँ से मिलाना है और इसका आंसर बताना है। तो कॉलम ए और कॉलम बी को मिलाइए तथा सही को चुनिए। अब जैसे यहाँ से है मंगल पांडे, तो मंगल जो पांडे थे इनका जो संबंध किससे था? इनका संबंध बैरकपुर छावनी से था। ठीक है। अब जैसे नाना साहब है, तो नाना साहब का जो संबंध था वो आपका था कानपुर से, तो आप कानपुर इसको मिला सकते हैं। ऐसे ही बिरजिस कद्र, इनका जो संबंध था वो था लखनऊ से, और जो रानी लक्ष्मीबाई इनका संबंध झांसी से था। अगर आपको पता हो तो आप बहुत आसानी से आंसर लगा सकते हैं। तो यहाँ से आंसर बी वाला आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है ग्यारहवां, जो आपको निश्चित तौर पे आ रहा होगा। तो जो ग्यारहवें प्रश्न में है, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है तथा मैं इसे लेकर रहूंगा, ये नारा किसने दिया? तो ये नारा जो दिए बाल गंगाधर तिलक ने दिया था। अगला है, दांडी मार्च किस आंदोलन से संबंधित है? यानी जो दांडी मार्च था ये किस आंदोलन का एक अंग था? तो ये था आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन, यानी यहाँ से ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही होगा। और ये आपका आखिरी क्वेश्चन था, किस गवर्नर जनरल ने डॉक्ट्रिन ऑफ लैस यानी हड़प नीति तैयार की थी? तो ये जो हड़प नीति है इसके लिए सभी को पता है लॉर्ड डलहौजी यानी हड़प नीति को जो का, का जो जन्मदाता था, तो इसका जो है ये लॉर्ड डलहौजी आंसर यहाँ से हो जाएगा। अब देख लेते हैं दो हज़ार बीस में कौन से प्रश्न पूछे गए थे। अब आइए देखते हैं दो हज़ार बीस में कैसे प्रश्न पूछे गए। आप देखें कि दो हज़ार अठारह और उन्नीस से कठिन प्रश्न दो हज़ार बीस में पूछे गए हैं। दिन प्रतिदिन जो कंपटीशन का लेवल है वो बढ़ता जा रहा है। त्रिपक्षीय संघर्ष किसके ऊपर नियंत्रण को लेकर लड़ा गया? जो त्रिपक्षीय संघर्ष था ये कन्नौज को लेकर के लड़ा गया था। अगला है, ब्राह्मणों को अनुदान में दी गई भूमि क्या कहलाती थी? तो जो ब्राह्मणों को दिया जाता था उसे कहते थे ब्रह्मदेय। तो यहाँ से ऑप्शन डी सही होगा। प्रश्न संख्या तीन है, किस स्थान से प्राप्त अभिलेखों में सभा के संगठन के विषय में जानकारी प्राप्त होती है? तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है उत्तर मेरु, यानी यहाँ से ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। देखिए अगला प्रश्न कितना कठिन है कि यहाँ पर असत्य को चुनना है। अगर आपको सारी चीजें पता होंगी तभी आप आंसर कर पाएंगे। पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया, इसके पहले ये प्रश्न पूछा गया था, तो इसका मतलब ये तो ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। गलत पूछ रहा है, शेरशाह सूरी ने हुमायूं को चौसा एवं कन्नौज में हराया, ये भी सही है। मनसब मुगलों द्वारा चलाई गई श्रेणी व्यवस्था थी जिसके जरिए पद, वेतन और सैन्य उत्तरदायित्व निर्धारित किए जाते थे, ये भी बिल्कुल सही। तो ऑप्शन डी ही गलत होगा। मानसबदारी व्यवस्था में जो सैन्य उत्तरदायी मानसबदारों को सौंपे जाते थे उन्हीं के अनुसार उन्हें तोपें रखनी पड़ती थी, यही आंसर यहाँ से गलत है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। इसमें देखिए सूची का मिलान करना है। सूची एक का सूची दो से मिलान कर सही आंसर बताएं। अब जैसे सूफी, सूफी का जो संबंध है वो किस चीज से है? तो सूफी का संबंध जिक्र से है। अगला है गुरु नानक, तो जो गुरु नानक का जो संबंध है वो आपका शब्द से है, ठीक है। कबीर, कबीर का जो संबंध है वो आपका साखी से है और मीराबाई का भजन से है। तो यहाँ से ऑप्शन डी बिल्कुल सही होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है चापाकर एवं अनुप्रस्थ टोडा निर्माण शैलियां हैं, ये किस चीज की हैं? तो छह में ये वास्तुकला की हैं, तो यहाँ से ऑप्शन ए सही होगा। सातवां सूची एक और दो में मिलान कर सही विकल्प को बताएं। तो सातवें में आप देख लें आ, शंकर, नामधर, रामानुज और वीर शैशवाद। इसके जो प्रश्न है इसमें आगे आपको मिलेंगे और मैं ऑप्शन और आंसर इसका सब। सातवां प्रश्न है और उसका जो आंसर आएगा वो ए आएगा। आप उधर से इन दोनों को मिला करके इसका आंसर आप लोग जरूर देख लीजिएगा। अगला है आठवां, किसने प्लासी के मैदान में सिराजुद्दौला के खिलाफ ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना का नेतृत्व किया था? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है और कई बार पूछा भी गया है। तो यह है रॉबर्ट क्लाइव। और अगला प्रश्न है नवा, अच्छा प्रश्न है, इसे आप जरूर देख लीजिएगा। ये भी प्रश्न आपका कई बार पूछा गया है और इस पर कई प्रश्न, अगर आप एक प्रश्न याद करते हैं तो यहाँ से कई प्रश्न आप बना के ले जाएंगे। सूची एक और दो में चुनाव आपको करना है कि प्लासी का युद्ध जो है वो कब हुआ था। तो प्लासी का युद्ध जो है सत्रह सौ सत्तावन में, यानी ये देखिए आपका ए वाला सही होगा, ठीक है। अगर बक्सर की लड़ाई देखा जाए तो जो बक्सर की लड़ाई थी वो आपकी सत्रह सौ चौसठ में हुई थी, ठीक है।
और इसके बाद जो अगला हमारा प्रश्न है वो है कि मैसूर चतुर्थ मैसूर युद्ध कब लड़ा गया? तो यह सत्रह सौ निन्यानवे में लड़ा गया। और अगला प्रश्न है कि ये सबलबाई की संधि कब हुई? तो ये आपकी ऑब्वियसली ये डी वाला सही हो जाएगा। तो यह इस हिसाब से यहाँ से ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न।
चलिए
अगला प्रश्न है, रैयतवाड़ी बंदोबस्त किससे किया गया था? तो ये दसवां जो प्रश्न है ये है किसान से, ठीक है। अगला, नमक सत्याग्रह किस आ, किस भारतीय आंदोलन का भाग था? ये भी प्रश्न रिपीट हुआ है, ये था सविनय अवज्ञा आंदोलन से। सत्य कथन चुनिए, इसमें आपको सत्य कथन बताना है कि कौन सा कथन सही है। मंगल पांडे को मेरठ में अपने अफसरों पर हमला करने के आरोप में फांसी पर लटकाया गया, ये ऑप्शन सही नहीं है। नाना साहब ने लखनऊ से ब्रिटिश सैनिकों को खदेड़ा, ये भी गलत है। बिरजिस कद्र को कानपुर का नया नाम, ये भी बिल्कुल गलत है। रानी अवंतीबाई लोधी ने मध्य प्रदेश के मांडला क्षेत्र में अंग्रेजों के विरुद्ध सेना का नेतृत्व किया था, तो यही ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला और अंतिम प्रश्न है, सूची से आपको मिलान करना है, सूची एक और दो में कौन सा आंसर सही है। तो इसमें पूछा जाए राजा राम मोहन राय, इनका संबंध जो है राजा राम मोहन जो राय थे इन्होंने सती प्रथा का अंत किया था, तो यहाँ से एका चौथा होगा। ईश्वर चंद्र विद्यासागर, और इन्होंने जो है विधवा विवाह जो है शुरू कराया था, तो ये ऑप्शन तीसरा। ज्योतिबा फूले इनकी एक रचना है गुलामगिरी, ये सही होगा। और घासीदास जो है ये होगा सतनामी आंदोलन, तो यहाँ से ऑप्शन बी सही होगा। तो आपने देखा कि यहाँ पर प्रश्न दिन प्रतिदिन कठिन होते जाते हैं, इसलिए आप अपनी तैयारी को और अच्छा करिए। हम आपको इतिहास के भी कम से कम डेढ़ से दो सौ प्रश्न देंगे, जिनमें आपको प्रश्न मिलने की पूरी पूरी संभावना रहेगी। जय हिंद, वंदे मातरम। फिर मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो के साथ।